हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल RAJASTHAN CLASSES में। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे सेकंड पार्ट राजस्थान की सभ्यताओं, जो प्राचीन सभ्यताएं हैं उससे संबंधित सेकंड पार्ट पढ़ेंगे और उसके अंदर है जो 20 क्वेश्चन रहेंगे। फर्स्ट क्विज में 20 प्रश्न थे, सेकंड में 20 है और थर्ड में भी 20 रहेंगे। वो भी है जो आ, वीडियो अपलोड हो जाएगा, वो भी आप ज़रूर देखें। तो दोस्तों 10 से 12 मिनट का वीडियो है जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। दोस्तों वीडियो के जो वीडियो चल रहा है लाइव, उसके साथ साथ आप यदि आप लाइव चल रहे हैं, प्रीमियर में चल रहे हैं, तो आप साथ ही साथ उत्तर भी ज़रूर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके लिए कि राजस्थान में ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी कही जाती है। जननी किस सभ्यता को कहा जाता है, किस क्षेत्र को कहा जाता है? तो दोस्तों आपको बता दूं यहाँ पर है जो सही उत्तर अ ऑप्शन सही उत्तर है गणेश्वर। जिनको पता हुआ है वे जरूर आंसर देते रहे साथ साथ में। देखिए राजस्थान की जो ताम्रयुगीन संस्कृतियों में, ताम्रयुगीन संस्कृतियों में गणेश्वर सभ्यता है जो सबसे पुरानी सभ्यता है। याद रखना आपको, सबसे पुरानी सभ्यता है और जिसका समय 2800 ईसा पूर्व के आसपास बताया जाता है। जो विद्वानों के अनुसार बताया जाता है इसका समय वो 2800 ईसा पूर्व के आसपास बताया जाता है, बताया जा रहा है। और यहाँ से बड़ी मात्रा में जो ताम्र युगीन, ताम्रयुगीन या ताम्र उपकरण प्राप्त हुए थे, मिले थे। ये एडवांस नॉलेज है जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि राजस्थान में सबसे पहले पत्थर के बांध प्राप्त हुए थे, मतलब कि कहाँ पर हुए थे? और उत्तर जो सही होगा वो होगा सी ऑप्शन सही होगा, गणेश्वर। बिल्कुल सही उत्तर है, गणेश्वर है जो सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गणेश्वर स्थान किस जिले में स्थित है, जहां से गणेश्वर जो है ये किस जिले में स्थित है जहां से ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए। ये जो अपन गणेश्वर सभ्यता की बात कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको याद रखना है। इसमें से गणेश्वर सभ्यता से दो एक क्वेश्चन भी पूछ लिया तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो। राजस्थान में सबसे पहले पत्थर के बांध कहाँ पर बनाए गए थे, कहाँ से प्राप्त हुए, वो गणेश्वर में हुए। और जो ताम्रयुगीन सभ्यता की जर्नी कही जाती है वो गणेश्वर को कही जाती है। ये है जो गणेश्वर किस जिले के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों बी ऑप्शन सही है, सीकर है जो सही उत्तर है। सीकर जिले के अंतर्गत गणेश्वर स्थान है जो आता है। आहड़ की खोज किसने की थी? आहड़ क्या है? आहड़ भी एक सभ्यता है जिसकी खोज किसने की थी? तो दोस्तों आपको बता दूं आहड़ जो है इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज रतन चंद्र, रतन चंद्र अग्रवाल ने की थी। स ऑप्शन सही उत्तर है।
ठीक है। और अब आहड़ जो है ये कहाँ पर है? ये उदयपुर जिले में है, याद रखना। आयड़ नदी के किनारे है, उदयपुर जिले में आयड़ नदी के किनारे है, याद रखना है आपको। और यहाँ ताम्रयुगीन संस्कृति के पुरावशेष मिले हैं। ताम्रयुगीन संस्कृति के यहाँ पर पूरा अवशेष भी मिले हैं और इसकी खोज उन्नीस सौ चौपन में की गई थी। उन्नीस सौ चौपन में की गई थी और किसके द्वारा? रतन चंद्र अग्रवाल के द्वारा की गई थी। बाद में यहाँ वी एन मिश्रा और एच डी सांकलिया ने भी उत्खनन कार्य करवाया था, लेकिन सर्वप्रथम यहाँ पर जो खोज की थी वो रत्न चंद्र अग्रवाल ने की थी और खोज की थी। और जो उत्खनन कार्य करवाया था बाद में वो वी एन मिश्रा और एच डी सांकलिया द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस स्थान पर लोहा बनाने की प्राचीनतम भट्टियां मिली है? तो दोस्तों यहाँ पर जो सही आपका उत्तर होगा वो होगा बी ऑप्शन सही होगा, सुनारी झुंझुनू। सुनारी ये कहाँ पर है? ये झुंझुनू में। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहड़ सभ्यता के लोग किस प्रथा को प्राथमिकता दिया करते थे? आहड़ सभ्यता के लोग किस प्रथा को प्राथमिकता दिया करते थे? तो दोस्तों जो सही उत्तर होगा वो होगा ए ऑप्शन। ए ऑप्शन जो है वो सही उत्तर होगा, मतलब कि बलि प्रथा। सही उत्तर जो होगा बलि प्रथा होगा। आहड़ सभ्यता के लोग किस प्रथा को प्राथमिकता दिया करते थे? बलि प्रथा को। वह कौन सी सभ्यता है जहां शवों को आभूषण सहित गाड़ा जाता था? कौन सी सभ्यता है ऐसी? तो दोस्तों यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो होगा डी ऑप्शन, आहड़ सभ्यता। और ये आहड़ सभ्यता में किस प्रथा को प्राथमिकता दी जाती थी? वो थी बलि प्रथा, याद रखना है आपको। आहड़ की खोज किसने की थी? तो दोस्तों आहड़ की खोज रतन चंद्र, रतन चंद्र जो है अग्रवाल ने की थी। और उत्खनन कार्य वी एन मिश्रा और एच डी सांकलिया ने कब की थी? उन्नीस सौ चौपन में खोज की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आठ नंबर क्वेश्चन है, वह कौन सी सभ्यता जिसमें जिसे मृतक टीलों की सभ्यता कहा जाता है? तो दोस्तों जो सही उत्तर होगा आपका बी ऑप्शन, आहड़ सभ्यता। बिल्कुल सही जो उत्तर है वो है आहड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, उदयपुर का कौन सा स्थान जो प्राचीनतम में ताम्र नगरी के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है पूछा गया है पुलिस परीक्षा 2014 में पूछा गया था कांस्टेबल की परीक्षा में, और पटवार 2011 में भी पूछा गया था, और ग्रेड सेकंड जो संस्कृत 2010 के एग्जाम में भी पूछा गया है। और ये जो आहड़ है मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में भी बताया था, आहड़ है जो ये कहाँ पर है? ये उदयपुर में है। उदयपुर में कौन सी सभ्यता है? आहड़ सभ्यता है। <clears throat> और जो आहड़ के आसपास लगभग 40 तांबे की खाने मिली है। कितनी मिली? 40 तांबे की खाने। कितनी? 40। और प्राचीन काल में इस जगह को ताम्र नगरी या ताम्रवर्ती कहा जाता था, ताम्रवती कहा जाता था, मतलब कि तांबे वाली जगह है। तो दोस्तों आहड़ सभ्यता जो है यहाँ पर ताम्रयुगीन पहले प्राचीनतम में कहलाती थी। और ये है जो पटवार 2011 परीक्षा में और पुलिस परीक्षा 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है। और जो आहड़ की जो नॉलेज थी वो मैंने आपको एडवांस नॉलेज भी दे दी है। अब बात करते हैं बैराट सभ्यता की उत्पत्ति का आधार नदी है। और आहड़ जो सभ्यता है वो कौन सी नदी के किनारे है? वो है जो आयड़ नदी के किनारे उदयपुर के अंदर। और बैराट सभ्यता की उत्पत्ति का आधार नदी है, कौन सी नदी है? तो दोस्तों ए ऑप्शन सही होगा। ए ऑप्शन में जो भी है क्या है आपको पता है, बाणगंगा। तो सही उत्तर होगा बाणगंगा। बैराट सभ्यता की खोज का श्रेय भाई किनको जाता है? जी हाँ, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और आपको जो उत्तर देना है सी ऑप्शन सही है, दयाराम साहनी। दयाराम साहनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बैराट सभ्यता से सर्वाधिक सूती कपड़े में लिपटी हुई कौन सी मुद्रा प्राप्त हुई थी या हुई है? तो दोस्तों जो सही उत्तर होगा वो होगा बी ऑप्शन, पंचमार्क मुद्रा। पंचमार्क मुद्रा सही उत्तर है। सम्राट अशोक का शिलालेख राजस्थान में किस प्राचीन सभ्यता के क्षेत्र से प्राप्त हुआ? तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो भी सी ऑप्शन होगा, बैराट से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। विराटनगर नाम से प्रसिद्ध स्थल जहां से मौर्यकालीन एवं गुप्तकालीन अवशेष प्राप्त हुआ। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आर ए एस एग्जाम दो हज़ार उन्नीस सौ अंठानवे में पूछा गया, पुलिस खनिज विभाग 2013 में पूछा गया, सेकंड ग्रेड विज्ञान 2010 में और पटवार 2011 में भी पूछा गया क्वेश्चन है। बैराट विराटनगर नाम से जो प्रसिद्ध स्थल है जहां से, जिसका नाम है बैराट, जयपुर में है जो। काली बंगा सभ्यता का शाब्दिक अर्थ क्या है? काली चूड़िया, व्यास सभ्यता, बनास सभ्यता या कांच की चूड़िया। दोस्तों 15 नंबर जो क्वेश्चन है इसका आपको उत्तर देना है। ए ऑप्शन सही है, काली चूड़िया, कांच की चूड़िया नहीं, काली चूड़िया सही है। बैराट स्थित पहाड़ी जहां बौद्ध विहार के अवशेष मिले उन्हें क्या कहा जाता है या उन्हें जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है?
और ये जो क्वेश्चन दोस्तों पीटीआई ग्रेड फर्स्ट और सेकंड में पूछा गया क्वेश्चन है, 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है और बी ऑप्शन है जो सही उत्तर है। बीजक की पहाड़ियाँ कहलाती है और दयाराम साहनी को बीजक डूंगरी पर अशोक का एक स्तंभ और अभिलेख, बौद्ध मंदिर और बौद्ध विहार आदि के अवशेष मिले गए। और किसको मिले? दयाराम साहनी को मिले। कब मिले? 1936 में मिले। याद रखना है आपको। किस इतिहास वेता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा है? किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा है? शिक्षक सेकंड ग्रेड एग्जाम 2013 में पूछा गया, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2014 में पूछा गया और उत्तर होगा आपका ए ऑप्शन, दयाराम साहनी, जो कि खोज करता है। आर्य संस्कृति का विकास हुआ कहाँ से हुआ? मारवाड़, मेवाड़, मारवाड़, मेवाड़, ढूंढाड़ या बागड़। ये क्वेश्चन शिक्षक ग्रेड थर्ड में पूछा गया है, शिक्षक थर्ड ग्रेड पूछा गया क्वेश्चन है और इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा बी ऑप्शन, मेवाड़। मेवाड़ से आहाड़ संस्कृति का विकास हुआ। तो आहाड़ है कहाँ पर? उदयपुर में है। आहाड़ कहाँ पर है? आयड़ नदी के किनारे पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बागोर सभ्यता का केंद्र किस जिले में है? बागोर सभ्यता का केंद्र दोस्तों किस जिले में है? सही उत्तर जो होगा वो होगा भीलवाड़ा, अ ऑप्शन सही उत्तर है। और राजस्थान में पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ पर मिले? बागोर में भी मिले हैं। और ये जो शिक्षक थर्ड ग्रेड एग्जाम में पूछा गया है और राजस्थान में पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य बागोर से मिले और बागोर सभ्यता का केंद्र किस जिले में? वो भीलवाड़ा में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि अहिचित्रपुर किस जिले का प्राचीन नाम है? दोस्तों जो सही उत्तर है वो है नागौर, अ ऑप्शन सही उत्तर होगा। और ये है जो जेल प्रहरी 2012 परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है। तो दोस्तों आज की क्विज अपनी 20 प्रश्नों की क्विज थी और यदि बात करें तो जो अपना टॉपिक चल रहा है प्राचीन सभ्यताएं, इसका पार्ट टू है जो अपलोड हो चुका है, आप देख रहे हैं, देख लिया है आपने। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो अच्छी लगी है या पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। आप शेयर करना भूल जाते हैं दोस्तों, शेयर करने से हमारा भी मनोबल इससे और अधिक बढ़ता है, ताकि आपको है जो हम हर रोज़ इसी प्रकार अपडेट है जो देते रहें। धन्यवाद।